हेलो गाइज मेरे नाम है साजी सैफी और मेरे चैनल टेक्निकल सैफी में मैं आप सभी का तही दिल से वाइलकम करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो में हम रियल्मी 6 की स्क्रीन को टीबी पे आपको चला के दिखाएंगे कहने का मतलब दोस्तो यह है कि अगर आपके पास रियल्मी 6 है तो दोस्तो रियल्मी 6 के अंदर जो स्क्रीन काश्ट का फीचर्स मिलता है उसको आपको यूज करके दिखाएंगे और दोस्तो हम आपको बताएंगे इस वीडियो में कि आप किस तरह से अपने Realme 6 की स्क्रीन को TV पे देख सकते हैं वो भी बिना किसी वायर के तो चलिए दोस्तो आज का वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो अगर आप अपने रियल्मी 6 की स्क्रीन को टीवी पे देखना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने टीवी की सेटिंग्स में आने के बाद आपको सर्च करना है वायलेस डिस्प्ले दोस्तो हर एक टीवी में यह अलग-अलग नाम से फीचर्स दे से आपके टीवी के अंदर दिया है चली तो मेरे टीवी के अंदर यह वायलेस डिस्प्ले के नाम से दिया है आप सिंप्ली आपको करना क्या है इस फीचर्स को सलेक्ट करना है और स्लेक्ट करने के बाद इसे ओन करना है जैसा कि आप देखें फिलाल अभी यह मैंने इसको अब बात करते हैं यहां करके आपको अपने फॉन में सेटिंग्स किस तरह से एनेबल करना है जिससे कि हमारे फॉन की स्क्रीन हमारे टीवी पर हमें दिखने लगे तो दोस्तो जैसा कि आप देखें यह रियल मी 6 है चलिए अब फटाफ़ जल्दी से हम आपको बताते हैं कि अ इनेबल करना है और इनेबल करने के बाद आपको लेना है बैक और बैक आने के बाद दोस्तों यहां आपको एक और फीचर्स देखने को मिलेगा अदर वायलेस कनेक्शन का अब दोस्तों आपको इस पर क्लिक करते हैं तो यह क्लिक करने के बाद यहां इस क्लिक करने के आप इतनी सेटिंग्स को इनेबल कर देते हैं तो इनेबल करने के बाद आपके टीवी का जो मॉडल है वो आपके फॉन के अंदर शो हो जाएगा जैसे कि अभी इसमार्टीवी के नाम से मेरे टीवी का मॉडल आ चुका है और आपको नेक्स स्टेप में क्या है इसको यहां से एक सिमने टीवी से कर नेकी बाँरा समय करने जैसा कि तो अभी देखने को मिलेगी तो चलिए उपको कुछ वीडियो पे अंदर फिडीवी रहे सम्हें से जैसा कि दोश्तो आप देखने की एए इक तरफ मेरे फ ön की स्क् recipient últ. आड samp, मिलेगी और दोस्तों यह काफी बढ़िया क्वाल्टी में चलती है इसमें किसी तरह की कोई भी शिकायत आपको देखने को नहीं मिलेगी हाला कि कभी-कभी थोड़ी-थोड़ी लेग आपको देखने को मिलेगी क्योंकि यह जो स्क्रीन कास्ट होता है इसके अंदर डिपेंड करता है कि आपके टीवी का और आपके फॉन का वाइफाई है वो कितना स्ट्रोंग है तो चली दोस्तों मैं आपको पबजी गेम भी थोड़ा सा प्ले करकर देता हूं और जैसा कि दोस्तों आप देखें मेरे फॉन में किसी तरह की मैंने कोई भी वायर यूज नहीं किये औ और यहां आप अगर पबजी गेम को खेलना चाहा है बड़े स्क्रीन पर तो आप पबजी गेम भी खेल सकते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताया कि आप किस तरह से रियलमी 6 की स्क्रीन को आप अपने टीवी पर देख सकते हैं वो भी दोस्तों बिन